तो कैसे हो आप लोग? आंसर सबका अलग अलग होगा। अगर class 11th में हो तो मैं समझ सकता हूँ कैसी कंडीशन है। ओके, सो उसके लिए कोई फिक्स आंसर हो नहीं सकता। ट्वेल्थ और ड्रॉपर्स के लिए तो अलग ही स्पेस है, क्या ही बात करनी है उनसे। चलो बिना किसी बकवास के शुरू करते हैं और उम्मीद करता हूँ कि आप एकदम ठीक हो, एकदम खुश हो। डिप्रेशन, एनजाइटी, ये सब कुछ तो अलग बात है ना, इनका नाम भी नहीं सुना अपन ने। चलो शुरू करते हैं। सो, बहुत सारे ऐसे चैप्टर्स हैं जो केमिस्ट्री और फिज़िक्स के अंदर होते हैं और वो बहुत प्रॉफिटेबल होते हैं क्योंकि उनकी वजह से फिज़िक्स में भी हो जाता है और केमिस्ट्री में भी हो जाता है। तो उन्हीं में से एक, एक दो चैप्टर्स हमने देखे थे, जैसे स्टेट्स ऑफ मैटर है जिसके अंदर गैसियस स्टेट पढ़ा था, थर्मोडायनेमिक्स है, और अब ये आ जाता है kinetic theory of gases. हाँ बिल्कुल, ये फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट है, बट हम लोग इसको थोड़ा सा फिजिक्स की लाइन में पढ़ने वाले हैं। ओके, केमिस्ट्री के अंदर ये डीप चला जाता है और अभी उसकी इतनी इंपॉर्टेंस नहीं है, फिजिक्स के अंदर ज़्यादा है। फिजिकल केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल्स आते हैं और फिजिक्स तो पूरी न्यूमेरिकल्स है, न्यूमेरिकल है। तो इसीलिए जो kinetic theory of gases है इसके अंदर बहुत सारे फार्मूलेज हैं और आपको फार्मूलेज के अंदर वैल्यू पुट करके आंसर निकालना पड़ेगा और वो सब कुछ इसके अंदर होने वाला है। अगर मैं रिलेटेड चैप्टर्स की बात करूँ और अगर पॉसिबल है तो ये चैप्टर कर लेने से पहले आपको gaseous state, states of matter वाला चैप्टर कंप्लीट कर लेना चाहिए। अब सोचोगे कि उसके अगर YouTube पे वीडियो सर्च करोगे तो आठ दस घंटे के तो होंगे मिनिमम। कोई बात नहीं, टेंशन मत लो, मैं हूँ ना। देखो मैंने पी डी एफ्स डाल रखे हैं, अगर आप खुद से पढ़ना चाहते हो तो देख लो। ऊपर आई बटन में आ जाएगा, description box, comment box, सब जगह गैसियस स्टेट के कमेंट और सॉरी उस वीडियो का लिंक मैंने दे रखा है, आप उसके ऊपर क्लिक करो और देख लो। मैक्सिमम टू मैक्सिमम आधे घंटे के दो वीडियोस हैं और उनको भी अगर टू एक्स स्पीड से देखोगे तो आधे घंटे में दोनों एक एक घंटे दोनों वीडियोस कंप्लीट हो जाएंगे। ओके, और हाँ, पूरा गैसियस स्टेट मैंने उसके अंदर कंप्लीट किया है एडवांस लेवल तक, सो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है वो। चलो kinetic theory of gases को शुरू करते हैं। बहुत बकवास हो गई, खैर बकवास तो कुछ नहीं थी, है ना। एक दोस्त अपने दूसरे दोस्त से बात कर रहा था। और अगर आप न्यू व्यूअर हो तो प्लीज़ ये बताना मत भूलना कि आपको मेरा channel वीडियो कैसा लगा, और हाँ सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। चलो शुरू करते हैं, क्योंकि सब्सक्राइब का रेशो ये देख लो, <laughs> ठीक है। चलो kinetic theory of gases, इसका इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। जॉन डाल्टन, पूरी रामायण महाभारत, मतलब महा-, महाभारत रामायण से मुहावरे के लिए मैं कह रहा हूँ, इसी से तो शुरू हुई है। John Dalton discovered atom in 1803, और वहाँ से एक ऐसी लड़ी शुरू हुई ना जो आज दिन तक ख़त्म नहीं हुई है।
और फिर उसके बाद काइनेटिक थ्योरी जस्ट उसके सेवेंटी ईयर्स के बाद आती है। ऐसा मत समझना कि सत्तर साल तक बस वो नींद निकाल रहे थे, नहीं, उसके बीच में भी बहुत सारी डिस्कवरीज हुई थी, उसके बारे में हम लोग वीडियोस में आगे देखेंगे। सो, सबसे पहले ये देख लो कि जॉन डाल्टन ने 1803 में एटम की डिस्कवरी की थी, उसके बाद सत्तर साल के बाद 1873 के अंदर काइनेटिक थ्योरी आई थी। काइनेटिक थ्योरी, काइनेटिक हमको मालूम है मोशन वगैरह होता है, एनर्जी होती है, और उसी के बेसिस पे ये लाइन है कि एटम्स एंड या फिर मॉलिक्यूल्स कहो कॉन्स्टेंटली मूव्स, यानी कि वो कॉन्स्टेंटली मोशन करते हैं। हमें ये बात अच्छे से पता है कि वो मोशन करते हैं पर स्ट्रेट लाइन के अंदर मोशंस करते हैं। देखो इस बात को प्रूव करने के लिए कोई न्यूमेरिकल नहीं है, कोई थ्योरी नहीं है, बट हाँ कुछ एजम्पशंस हैं, कुछ पॉस्टुलेट्स हैं जो हम लोग आगे जाके देखेंगे। इसके अलावा भी और भी बहुत सारे हैं। सो, हमने आज दिन तक देखा है कि इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस होती है एटम्स और मॉलिक्यूल्स के बीच में, वैन डर वाल्स फोर्सेस होती है, बट वैसा होता कुछ भी नहीं, वैसा घंटा कुछ नहीं होता है, ठीक है। Intermolecular forces is absent in ideal gases, ठीक है। अब देखो ये कंडीशन होगी कि आइडल गैस कब होती है, मैं बताता हूँ। देखो दो टाइप की गैसेस होती हैं, एक आइडल और एक रियल। अगर प्रैक्टिकली बात करें तो आइडल गैस नाम की कोई चीज़ हो ही नहीं सकती, क्योंकि ऐसी कोई परफेक्ट गैस ही नहीं है जो आइडियली मतलब हर कंडीशन में फिट हो। उसके अंदर कोई ना कोई तो कमी होगी ना। No one is perfect, that results in gases also. और उसी के बाद अब आती है हमारी रियल गैसेस, और रियल गैसेस के कुछ नॉर्मल कंडीशंस होती हैं, और बेसिकली हर गैस रियल गैस हो सकती है। और ऐसा नहीं है कि आइडल गैस की स्टेट को अटेंड नहीं किया जा सकता, उसको बिल्कुल अटेंड किया जा सकता है। कोई भी रियल गैस आइडल गैस बन सकती है। जैसे कि साइंटिस्ट कहते हैं ना कि आप भी मेरे जैसे बन सकते हो, या फिर super हीरो मूवीज़ में आपके अंदर भी शक्तिमान है, हाँ बस वैसा ही कुछ। तो आइडल गैस भी रियल गैस को कहती है कि हाँ भाई तू भी रियल गैस आइडल गैस बन सकता है, अगर तू हाई टेम्परेचर और लो प्रेशर में रहेगा तो तू भी आइडल गैस है, आजा हमारी पार्टी में, वो सब कुछ। सो, इसके बाद काइनेटिक थ्योरी के अंदर हम लोग सिंगल एटम या इसके ऊपर जाते ही नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी ये फिजिक्स है। केमिस्ट्री होता तो हम डिटेल में जा सकते थे। फिजिक्स के अंदर ऊपर से देखो, फॉर्मूला देखो, theories, derivations and answers, solutions, बस ख़त्म। सो काइनेटिक थ्योरी के अंदर हम लोग एवरेज प्रॉपर्टीज़ देखेंगे गैसेस की, एवरेज काइनेटिक एनर्जी की बात कर लो, सब कुछ एवरेज। ओके, सो इसके अंदर फर्स्ट कॉन्सेप्ट आता है मीन फ्री पाथ के बारे में, यानी कि the average distance between travelled by a molecule between two successive collisions. क्या होता है कि आ, गैस के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक दूसरे से कोलाइड करते हैं, कॉलिजन करते रहते हैं। देखो कुछ कहते हैं कि कॉलिजन के अंदर एनर्जी का जो है वो लॉस होता है, but mass can neither be sorry energy can neither be created nor be destroyed, but it can convert from one form to another. सबसे फर्स्ट लॉ हमने यही पढ़ा था, है ना। तो वही इसके अंदर होता है, हम लोग आगे जाके देखेंगे। तो सबसे पहली चीज़ जो भी ये कहता है कि एटम्स एक दूसरे से टकराते हैं और एनर्जी कम हो जाती है, ऐसा नहीं होता। एनर्जी चेंज हो जाती है, दूसरे फॉर्म में कम नहीं हो जाती। वो सिर्फ एक बार के लिए बता देते हैं कि कोलाइड होने पे एनर्जी का कुछ चेंजेस होता है, बट वो चेंजेस कम नहीं होती, ठीक है ना। फिजिक्स में ऐसा नहीं है, फिजिक्स में जो पढ़ा वो परफेक्ट पढ़ा, केमिस्ट्री का कोई भरोसा नहीं है। केमिस्ट्री में आज ये पढ़ लिया और कल क्या पता कि उसको गलत प्रूव कर दिया। सो, अब एवरेज रिलेशन टाइम देखेंगे। अब देखो जहाँ पे इसमें देख सकते हो कि कोलिजन होता है, ठीक है, एक मॉलिक्यूल दूसरे मॉलिक्यूल से कोलाइड कर रहा है, फिर वो मॉलिक्यूल दूसरे से, फिर ऐसे ऐसे चलता जाता है, और इनका जो टोटल डिस्टेंस होता है वो उसको लामा से हम लोग डिनोट कर सकते हैं। तो लामना वन, लामना टू, थ्री और लामना एन तक, और नंबर ऑफ कॉलिजन से डिवाइड करते हैं तो हमको लामना मीटर मिल जाता है। अब average relaxation time, relaxation time का क्या मतलब है कि जैसे देख लो कि खरगोश, खरगोश और कछुए की रेस के अंदर खरगोश बैठा था, वो कुछ नहीं कर रहा था, ना भाग रहा था ना चल रहा था, तो वो उसका रिलैक्सेशन टाइम था। वैसे ही इन्हीं एटम्स और मॉलिक्यूल्स अगर ये किसी से कोलाइड नहीं करते हैं और कोलाइड करने और उसके बाद का जो करने के बाद का, ठीक है, जो टाइम पीरियड होता है उसको हम लोग रिलैक्स टाइम कहते हैं। जब वो रिलैक्स कर रहा होता है, एकदम चिल मोड में होता है, और फिर जब वो कोलाइड कर लेता है तो ख़त्म हो जाता है उसका मूड, बेचारा। ठीक है, चलो आइडल गैस के लॉस देखते हैं। मैंने बोला ही था कि इस चैप्टर को शुरू करने से पहले गैसियस स्टेट देख लो तो फ़ायदे में रहोगे, नहीं देखा आपकी प्रॉब्लम है वो, कोई बात नहीं, मैं हूँ ना, मेरे पास हर प्रॉब्लम का सोल्यूशन है, बोल के तो देखो। सो, सबसे फर्स्ट लॉ गैसेस के अंदर आता है बॉयल्स लॉ। देखो तीन मेन लॉज होते हैं, A B C. A for apple नहीं, बी फॉर बॉल और सी फॉर कैट वाला नहीं है। ए फॉर यहाँ पे आता है एवोगाड्रोस, बी फॉर बॉयल्स और सी फॉर चार्ल्स, ठीक है। ऐसे करते हैं scientist A B C D याद। चलो बॉयल्स लॉ आया था 1661 के अंदर, और ये हमें कहता है कि at constant temperature of a gas, जिसको हम लोग आइसोथर्मल कहते हैं, volume is inversely proportional to the pressure, यानी कि V is directly proportional to one upon P, कुछ भी कह सकते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद चलते हैं। आपके सामने एक ग्राफ है, ग्राफ क्या डिनोट कर रहा है? ग्राफ के अंदर जहाँ पे डॉटेड लाइन है वो एक्सपेरिमेंटल है, और जहाँ पे स्ट्रेट लाइन है वो लॉ ऑफ थर्मोडायनामिकल है। तो डॉटेड लाइंस का ये मतलब है कि एक्सपेरिमेंट यानी कि प्रैक्टिकल, वो जो है वो रियल गैस के लिए, वहीं जो एकदम स्ट्रेट है वो आइडल गैस के लिए और थियोरेटिकली बात हो रही है।
ओके, बट वो जो कुछ भी हो, आ, अगर मैं क्वेश्चन को आगे लेके जाता हूँ तो V P will be equals to constant, V P, okay, V P will be equals to constant, constant. और अगर मैं इसी को इनिशियल फाइनल स्टेट एक स्टेट फंक्शन के अंदर लेके आता हूँ तो वो ऐसा हो जाएगा P one V one is equals to P two V two. क्या बात है। आ जाते हैं हम लोग सी फॉर कैट यानी कि सी फॉर चार्ल्स के ऊपर। ये 1783 में आया था, यानी कि काइनेटिक थ्योरी के 10 साल के बाद। At constant pressure, at constant pressure volume is directly proportional to temperature. सीधी सी बात है। अब इसके अंदर आइडल गैस और रियल गैस एग्जैक्टली मतलब बहुत माइन्योर डिफरेंस होता है, नेग्लिजिबल है वो डिफरेंस। चार्ल्स लॉ के अंदर दोनों ही गैसेस एग्जैक्ट उनकी जो पाथ है उसको फॉलो करते हैं। At high temperature law holds for all gases, वही बात है, जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता जाएगा ना वैसे वैसे वो लाइन एकदम परफेक्ट आएगी, बिल्कुल एक के ऊपर एक। और वी टी, इसका मतलब है कि वी टी कांस्टेंट हो गया, और अगर वी टी कांस्टेंट हो जाता है उसका स्टेट फंक्शन के अंदर मैं लेके आता हूँ तो V one upon T one is equal to V two upon T two. अभी तक कितना पढ़ा अपन ने, अभी तक हमने शुरुआत की थी काइनेटिक थ्योरी से, ठीक है। काइनेटिक थ्योरी की डेफिनेशन आके देख लेंगे, इतनी थोड़ी सी जिज्ञासा तो रखो। उससे पहले हमने देखा था डाल्टन, डाल्टन ने कब डिस्कवरी की थी, काइनेटिक थ्योरी कब आई थी, मोशंस की बात होती है इसके अंदर, फिर लॉस के बारे में देखा था, ओके, रिलैक्शन टाइम वगैरह वगैरह। सो दो लॉस देखे हमने, एक तो देखा बी फॉर बॉयल और C for cat, B for Boyle's और सी फॉर चार्ल्स। बॉयल्स के अंदर ऐसा था कि volume is inversely proportional to pressure, जिसके अंदर टेम्परेचर कांस्टेंट रहता है। वहीं चार्ल्स लॉ के अंदर प्रेशर कांस्टेंट रहेगा और वॉल्यूम डायरेक्टली प्रोपोर्शनल रहेगा टेम्परेचर से। क्या इन दोनों को मैं मिला सकता हूँ? बिल्कुल मिला सकते हैं। P V upon T is equal to constant. Very good. चलो फॉर्मूला बनने वाला है, धीरे धीरे बनेगा। सो पी, अगर चलो इसको भी मैं वापस स्टेट फंक्शन के अंदर लेके चला जाता हूँ। P one V one is equal P one V one upon T one is equal to P two V two upon T two. कितने क्यूट नाम है इनके, P two V two upon T two, क्या बात है। टी टू करके कार्टून भी आता था शायद। Okay, let it be. Avogadro's hypothesis eighteen and sorry eighteen eleven में अंदर आया था। At constant temperature and pressure equal volume of all gases contains equal number of molecules, moles वगैरह वगैरह।
ओके, जहाँ एवोकाडो आ जाता है ना, मोल्स और मॉलिक्यूल्स की बात होती है। यह बात तो पक्की है, एवोकाडो सर को मॉलिक्यूल्स बहुत पसंद है। क्या बात है, काश इसका उल्टा होता, मॉलिक्यूल्स को एवोकाडो फ्रूट पसंद है, बहुत अच्छा होता। चलो ठीक है, व्हाटएवर। अभी तक अपन ने तीन चीज़ें देखी हैं, A B C, A for Avogadro, B for Boyle's and C for Charles. क्या इन तीनों इक्वेशन के अंदर कोई रिलेशन है? बिल्कुल है यार, सबके अंदर वॉल्यूम आ रही है और कोई ना कोई रिलेशन तो है वॉल्यूम से। चलो डाल के देखते हैं। फर्स्ट लॉ के अंदर volume is inversely proportional to pressure. Second law के अंदर volume is directly proportional to temperature. Third law के अंदर volume is directly proportional to number of moles. So चलो दोनों को मिला देता हूँ। देखो सीधी सी इक्वेशन बनती है, P V is equals to N R T कहो या फिर आर एन टी कहो, ठीक है। अब इसके अंदर क्या है, P is equals to pressure, V is equals to volume और आर तो हमारा गैस कांस्टेंट है। वाह जी वाह, eight point three one four five upon mole per kelvin, ठीक है। इसकी अलग अलग वैल्यूज़ हैं, गैसियस स्टेट वाला वीडियो देख लो, बहुत सारी वैल्यूज़ बता रखी है। टी से टेम्परेचर है जो हमेशा केल्विन में रहेगा, एन यानी कि नंबर ऑफ मोल्स। अभी देखो P V is equals to N R T की एक ग्राफ देख लो। इस ग्राफ के अंदर आइडल गैस और रियल गैस का कंपैरिजन किया हुआ है। वो ये क्या कहता है कि जब टेम्परेचर बढ़ जाएगा, ठीक है, समझ आ रहा है, जब टेम्परेचर बढ़ जाएगा तब हर रियल गैस आइडल गैस के जैसा बिहेव करेगी और हर आइडल गैस रियल गैस के जैसा। मतलब ऐसा उल्टा मन समझना, मेरे कहने का ये मतलब है कि दोनों ही इक्वल्स हो जाएंगे। बट वहीं अगर मैं बात करूं तो लो प्रेशर और जैसे कि देख सकते हो P V upon R T के अंदर, तो एक ग्राफ के अंदर टेम्परेचर की बात हो रही है, दूसरे ग्राफ के अंदर प्रेशर की बात हो रही है। तो जैसे जैसे प्रेशर इंक्रीज होगा पर टेम्परेचर अगर डिक्रीज होगा तो आइडल गैस और रियल गैस के अंदर डिफरेंस बढ़ता जाएगा। पर वहीं पे प्रेशर और टेम्परेचर, मतलब जहाँ पे टेम्परेचर बहुत स्पीड से बढ़ रहा है वहाँ हर रियल गैस आइडल गैस के जैसा बिहेव करना शुरू कर देगी। इसी से हमको ये मिलता है कि हर real gas is equals to ideal gas, हर नहीं है, एच ई आर नहीं है, हर रियल गैस नहीं है। लवर्स कैन अंडरस्टैंड दिस, मैं नहीं, कुछ हो, कोई तो होगा, कोई तो देख रहा है। Okay, so real gas is equals to ideal gas when low pressure and high temperature. One mole of any gas is equals to P V is equals to R T. Ideal gas क्या होता है, P V upon R T हमेशा वन के इक्वल्स टू अगर रह रहा है तो वो एक हमारी आइडल गैस है, low pressure high temperature. So high temperature के अंदर रियल गैस और आइडल गैस गेट क्लोजर, वही तो बात थी।
अब यहाँ एक क्वेश्चन आ जाता है, ठीक है, उसको करना चाहो कर सकते हो। सो, इसके बाद हम लोग आ जाते हैं, देखिए ये क्वेश्चंस हैं तो इसकी इनकी टेंशन मत करो, ठीक है। मैं अच्छे वाले क्वेश्चंस की एक सीरीज़ लेके आऊँगा, सीरीज़ तो नहीं कह सकता क्योंकि समझते हो 11th में कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। Well whatever, kinetic theory of gases के अंदर पोस्टुलेट्स को देख लेते हैं। Gas is made up of atoms and molecules, ठीक है। कुछ नहीं, आंख बंद करो और मैं बोल रहा हूँ जो सुन लो। Gas is made up of atoms and molecules, बस ख़त्म, इतना मान लो, समझ लो, बात ख़त्म। Molecules of some gases are identical in all respects, mass, shape and size. सीधी सी बात है, हर मॉलिक्यूल एक दूसरे मॉलिक्यूल से मास के अंदर, शेप के अंदर और साइज के अंदर आइडेंटिकल हो सकता होता है। अरे भाई मेरे को एक ओजोन का मॉलिक्यूल, ओके ओजोन जो है वो रेजोनेंस बनाता है तो उसको अपन नहीं रख सकते। अगर मेरे को एक वाटर का दे दोगे और एक हाइड्रोक्लोरिक एसिड का दे दोगे तो मेरे को समझ आ जाएगा कि हाँ ये मॉलिक्यूल अलग है, वो मॉलिक्यूल अलग है। खैर उसके लिए दिव्य दृष्टि की ज़रूरत होगी जो कि नहीं है, पर माइक्रोस्कोप तो है। माइक्रोस्कोप वो भी नहीं, कार्बन माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ेगी। Whatever, okay let it be. चलो आते हैं मॉलिक्यूल्स के ऊपर। Molecules are constantly in random motion along straight line, मैं पहले ही बता चुका हूँ, ठीक है। सो, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ। नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ कि वीडियो कैसा लगा, कैसा था एक्सपीरियंस, और अगर कुछ चाहिए जैसे कि notes, materials, question answers, P Y Qs, तो टिप्स, ट्रिक्स वगैरह वगैरह नीचे कमेंट बॉक्स में लिख दो। Thank you so much for watching. Like नहीं किया तो भी उसके लिए थैंक यू, सब्सक्राइब नहीं किया तो भी उसके लिए थैंक यू, अभी तक नहीं किया so two minute silence for you. अब तो कर दे भाई।